हेलो दोस्तो स्वागत है कर फिर से आपका इतने YouTube चैनल एक्जाम अपडेट्स दें दोस्तो आज की विडियो में बात करने वाला ह हम कि UP पार्टिक इंटरेस एक्जाम 2009 में कि आपका exam time कितना होगा आपका exam paper कितने exam exam का paper कितने गंडे गहाँगा कितने question आएंगे एक question कितने marks गहाँगा और minus marking होगी या नहीं और होगा तो कितना होगा तो इस के बारे में मैं detail बताऊंगा क्योंकि दोस्तों इसको लेकर काफी बार जो नए student है comment करते रहते हैं कि interest exam में कितना number minus है कितने time कितने घंडे का होगा इस अभी question आ रहे थे तो मैंने सोचा इस video को detail बताऊं आप सभी को तो दोस्तों video पसंद आएगा ज़रूर लए करिएगा नवस्कार दोस्तों स्वागा थेकवा फिस से आपका अपने YouTube चाहे exam address ने दोस्तों video शुरू करने से पहले बता दे अभी ताग आपने मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो subscribe करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दे त्यूंकि दोस्तों आपका जो interest exam चाहे वो आपका A group का हो या चाहे K group का हो A से K group में कोई भी group हो तो total आपकी question जो दोस्तों होते हैं आपकी 100 question आते हैं हर group के interest exam में 100 question होगे और बात कर लेते हैं timing की तो दोस्तों जो आपका exam होगा interest exam total आपको 3 घंटे मिलेंगे 100 question solve करने के लिए और बता दे कि जो आपका correct answer पर कितना number मिलेगा तो दोस्तों जो correct answer होगा आपका तो दोस्तों correct answer का आपको मिलेगा plus 4 marks मतलब 4 number आपको 1 question पर सही करने के लिए मिलेगा और अगर गलत हो जाएगा दोस्तों तो आपका उसमें से minus 1 negative मतलब एक number घटा ले जाएगे अर्था दोस्तों आपका जो 1 question होगा 4 number को होगा और आपने गलत rank over 1 seat में fill किया गलत answer का तो उसमें से आपका 1 number कर जाएगा तो दोस्तों एक number minus marking होगा तो exam देने से पहले आपको सबसे पहले इस पर business ध्यान देना होगा कि आप लोग कोई गलत answer fill करको हमारे नहीं है क्योंकि minus marking होने साब का rank बहुत ही खराब हो सकता है जिससे आपको कालेंज मिलने में थोड़ी परसा नहीं होगी तो इसलिए आप जितने अच्छे question हो और सही confirmation के साथ आपको answer आए उसी को feel करिएगा और साथ में दोस्तों बता दें और कोई update आपको चाहिए कोई भी जान काई चाहिए तो मैं चैनल पर comment करिए मैं उस पर वीडियो बनाऊँगा और वीडियो अच्छारे को लाइक करिए अपने friend के साथ भी share करिए जो इस बार interest exam दिये हैं और साथ में मैंने काफी जादा interest exams related question important question syllabus और साथ में group A और K4 I group का और K group A का 2018 का previous year का मैंने solve करके paper डाला तो उसको जाकर जो देखे इसका link discussion में देदूँगा तो जोस्तों आसा वीडियो पसंद है पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए झाले तो जोस्तों पसंद है